नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। कोरोना के खिलाफ जीतेंगे हम ये लड़ाई, टीका लगाने में ही है सबकी भलाई। 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति टीकाकरण के लिए पंजीकरण करवाएं। पंजीकरण के लिए www.cowin.gov.in अथवा self registration dot CoWIN dot G O V dot in पर लॉगिन कर अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें। मोबाइल पर प्राप्त ओटीपी नंबर दर्ज करें और सत्यापित करें। फॉर्म के अनुसार विवरण भरें और स्वयं को पंजीकृत करें। टीकाकरण के उपरांत भी तीन बहुमूल्य नियम अवश्य अपनाएं। हमेशा मास्क पहनें, अपने हाथ साबुन और पानी से नियमित तौर पर अच्छी तरह से धोएं, दूसरों से उचित दूरी बनाकर रखें। और पेश है आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज नई दिल्ली में केंद्रीय पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान से भेंट की। राज्य में कोविड की वर्तमान स्थिति पर चर्चा करते हुए मुख्यमंत्री ने राज्य को इस महामारी से लड़ने के लिए हरसंभव सहायता प्रदान करने के लिए केंद्रीय मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार का आभार व्यक्त किया। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि केंद्रीय मंत्री ने राज्य के लिए एक हजार डी टाइप ऑक्सीजन सिलेंडर स्वीकृत किए हैं, जिनमें से पाँच सौ सिलेंडर प्रदेश को मिल चुके हैं, जबकि 500 शीघ्र पहुंच जाएंगे। उन्होंने कहा कि प्रदेश के अस्पतालों में स्थापित करने के लिए आधा टन क्षमता वाले 10 क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंक और कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व निधि के अंतर्गत प्रदेश को 300 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर मिलेंगे, जिससे प्रदेश के ऑक्सीजन क्षमता को बल मिलेगा। उन्होंने कहा कि यदि आवश्यकता हुई तो शीघ्र ही बी टाइप ऑक्सीजन सिलेंडर खरीदने के प्रयास शुरू किए जाएंगे। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि केंद्रीय मंत्री ने राज्य के लिए 60 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से स्टेट ऑफ आर्ट मॉडर्न अस्पताल स्वीकृत करने का आश्वासन दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री ने राज्य में हिंदुस्तान पेट्रोलियम के माध्यम से 200 करोड़ रुपए के निवेश से 200 केएल क्षमता का इथेनॉल संयंत्र स्थापित करने का आश्वासन दिया है। इथेनॉल संयंत्र द्वारा अनाज से इथेनॉल बनाया जाता है, जिसे पेट्रोल और डीजल में मिश्रित करने से प्रदेश में वाहनों से उत्सर्जित प्रदूषण में कमी आएगी। इससे प्रदेश में पर्यावरण संरक्षण में सहायता मिलेगी। प्रदेश सरकार द्वारा कोविड 19 महामारी से उत्पन्न चुनौतियों से निपटने के लिए उठाए गए कारगर कदमों और इस बीमारी से संक्रमित लोगों को उपलब्ध करवाई जा रही बेहतरीन स्वास्थ्य सेवाओं, उचित देखभाल व उपचार के परिणाम स्वरूप प्रदेश में कोरोना महामारी से संक्रमित लोगों के स्वस्थ होने की दर चौरानवे प्रतिशत तक पहुंच गई है। राज्य के विभिन्न चिकित्सा संस्थानों में तैनात हजारों चिकित्सकों, नर्सों, पैरामेडिकल स्टाफ व अन्य कर्मचारियों द्वारा प्रदान की जा रही बहुमूल्य सेवाओं के फलस्वरूप अब तक प्रदेश में एक लाख इक्यासी हजार नौ सौ बहत्तर लोग इस महामारी को मात देकर स्वस्थ हो चुके हैं। प्रदेश में कोरोना महामारी से संक्रमित मरीजों के अब तक एक लाख चौरानवे हजार सात सौ सत्ताईस मामले सामने आए हैं, जिनमें से एक लाख इक्यासी हजार नौ सौ बहत्तर मरीज स्वस्थ होकर सामान्य जीवन व्यतीत कर रहे हैं। राज्य सरकार द्वारा प्रदेश में कोरोना महामारी के खिलाफ लड़ाई में व्यापक स्तर पर कोरोना परीक्षण अभियान चलाया जा रहा है। प्रदेश के चिकित्सा महाविद्यालयों सहित अनेक स्वास्थ्य संस्थानों में कोविड महामारी के परीक्षण की सुविधा उपलब्ध करवाकर कोरोना टेस्ट किए जा रहे हैं। प्रदेश में अब तक बीस लाख पाँच हजार दो सौ चौदह लोगों का कोविड परीक्षण किया गया है, जिसमें अठारह लाख नौ हजार आठ सौ छियासठ लोगों का कोरोना परीक्षण नेगेटिव पाया गया है। प्रदेश में ब्लैक फंगस के 16 मामले भी सामने आए हैं। प्रदेश के कांगड़ा जिला में अब तक सबसे अधिक इकतालीस हजार बावन कोरोना मरीज ठीक हुए हैं। मंडी जिला में ठीक होने वाले कोरोना मरीजों की संख्या चौबीस हजार छह सौ इक्यावन है। जिला बिलासपुर में ग्यारह हजार सात सौ नौ, जिला चंबा में नौ हजार दो सौ चौबीस, जिला हमीरपुर में बारह हजार आठ सौ तिरसठ, किन्नौर में दो हजार सात सौ अड़तालीस, जिला कुल्लू में सात हजार आठ सौ नवासी, जिला लाहौल स्पीति में दो हजार पाँच सौ दस, जिला शिमला में बाईस हजार सात सौ पाँच, जिला सिरमौर में चौदह हजार चौंतीस, जिला सोलन में बीस हजार सात सौ तीस और जिला ऊना में ग्यारह हजार आठ सौ सत्तावन लोग कोरोना महामारी से स्वस्थ हो चुके हैं। कोरोना मरीजों के उपचार के लिए राज्य सरकार द्वारा प्रदेश के सभी मेडिकल कॉलेजों सहित कुल अट्ठावन स्वास्थ्य संस्थानों को समर्पित कोविड स्वास्थ्य केंद्र बनाया गया है। राज्य के इन सभी समर्पित कोविड स्वास्थ्य केंद्रों में चार हजार एक सौ चौबीस बिस्तर क्षमता उपलब्ध है। पहली लहर के दौरान जहां केवल ग्यारह कोविड समर्पित स्वास्थ्य केंद्र थे, वहीं दूसरी लहर के दौरान राज्य सरकार द्वारा कोविड समर्पित स्वास्थ्य केंद्रों की संख्या निरंतर बढ़ाई गई है, जिसके कारण अब प्रदेश में इनकी संख्या बढ़कर अट्ठावन हो गई है। प्रदेश सरकार के समर्पित प्रयासों के कारण राज्य कोरोना महामारी के साथ मजबूती से जंग लड़ रहा है, जिसके सकारात्मक परिणाम निरंतर सामने आ रहे हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा प्रदेश व्यापी अभियान चलाया जा रहा है। विभाग के कलाकार पारंपरिक लोकनाट्य विधाओं और प्रचार प्रसार के विभिन्न माध्यमों से लोगों को कोरोना वायरस से बचाव के उपायों की जानकारी दे रहे हैं। कोरोना जागरूकता के लिए चलाए जा रहे इस अभियान के तहत प्रदेश के सभी क्षेत्रों में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं।
तो मास्क जरूर पहने, मास्क है जरूरी, दो गज की दूरी, बार बार साबुन से हाथ धोएं, वैक्सीन जरूर लगवाएं और भ्रांतियों में ना फंसें।
कोरोना का संक्रमण लगा हुआ तेजी से बढ़ने और इसका से बचने के लिए तीन उपाय इस्तेमाल करें। अपने नाक और मुंह को ढक के रखें, मास्क का उपयोग करें।
इन कार्यक्रमों के माध्यम से लोगों को मास्क का उपयोग करने, स्वच्छता और परस्पर दूरी बनाए रखने के लिए प्रेरित किया जा रहा है तथा अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां भी दी जा रही हैं। लोगों ने कहा कि जागरूकता अभियान के माध्यम से उन्हें कोरोना महामारी से बचाव के बारे में स्थानीय बोली और लोक विधाओं द्वारा महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त हो रही हैं।
ये कैंपेन देखिए, ये जो कार्यक्रम हो रहा है, इसके थ्रू लोगों में जागरूकता का अभियान चल रहा है और ये बहुत ही अच्छा है और सारे लोग इनको देख रहे हैं। कुछ हमारा तबका ऐसा भी है जो कम पढ़ा लिखा है, जो लोग इतनी किताबें अखबारें नहीं पढ़ते हैं और टीवी भी कम देखते हैं, उन लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये बहुत ही अच्छी कैंपेन हिमाचल सरकार के द्वारा की जा रही है।
अब लेते हैं एक ब्रेक और सुनते हैं ये संदेश।
अरे भाई साहब, बिना मास्क लगाए कहाँ जा रहे हो?
बाजार जा रहा हूँ सामान लेने। उसके लिए मास्क की क्या ज़रूरत है?
अरे भाई, आपको मालूम नहीं है कोरोना कितना फैला हुआ है। अपना नहीं तो कम से कम अपने परिवार का तो ख्याल रखिए।
ये लो, लगा लिया मास्क।
ऐसे नहीं, ऐसे मास्क लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। अपने नाक और मुँह को अच्छी तरह से ढको। हाँ, बिल्कुल ऐसे। आप जानते हैं ना कि कोरोना की दूसरी लहर कितनी खतरनाक है तो ऐसे में आपका मास्क और भी सुरक्षित होना चाहिए।
हाँ।
सही मास्क पहने और घर पर भी मास्क का इस्तेमाल करें। इसके अतिरिक्त अपने हाथों को बार बार साबुन और पानी से अच्छी तरह धोएँ, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें और दूसरों से उचित दूरी बनाकर रखें। खुद भी सुरक्षित रहें और अपने परिवार और समाज को सुरक्षित रखने में अपना योगदान दें। ये हम सब की जिम्मेवारी है।
स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज 3,450 लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से 643 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि दो हज़ार सात सौ बानवे लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक बीस लाख आठ हजार आठ सौ चौंतीस लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से अठारह लाख ग्यारह हजार दो सौ इकतालीस सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल एक लाख चौरानवे हजार सात सौ सत्तासी लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से एक लाख तिरासी हजार दो सौ निन्यानवे लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और आठ हजार एक सौ बानवे व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाजत, नमस्कार।